हाई गईस एन वेलकम बैक टू दी चैनल दीपचियादा वेजुकेशन वेलकम टू दी डेली करेंट अफियर्स ओफ 11 ओफ मई 2022 तो गईस आज है तारीक 11 मई 2022 और है वेडनस डे आज की तारीक से जितने भी most important करेंट अफियर्स बनेंगे उन सभी करेंट अफियर्स को हम क्लिक करोगे ये टेलिग्राम चैनल ओपन हो जाएगा यहां से आप लोग डेली बेसिस पर इस टीने के पीडियेफ को डाउलोड कर सकते हो अधर्वाइस अगर आप लोगो इस तरीके से ये चैनल नहीं मिलता है तो एक और बहुत सिंपल सा तरीका है डिरेक्ली टेलिग्र पर जाना उसके बाद सर्च बॉक्स में टाइप करना दीपक्याद वेजुकेशन जैसे ही आप टाइप करोगे आपके सामने इस प्रकार से ये तीनो चैनल ओपन हो जाएंगे एक क्या आगे आंसर राइटिंग लिखा है एक क्या आगे कुछ नहीं लिखा लेकिन यहां पर प्राम आइडी का लिंक मिल जाएगा वहाँ पर कनेक्ट होकर आप अपनी सारी क्वरीज को मुझसे पूछ सकते हो नाउ स्टार्ट करेंगे डिसकुशन को यह हमारा आज का एक सबसे इंपॉर्टेंट आर्टिकल यहां पर हम लोग एक्जाम की पॉइंट है विसे काफी सा पिछले साल आ चुका है अभी हम लोग बात करें तो यहां पर यह पांचवा रिपोर्ट है और इस पांचवे रिपोर्ट का यह सेकंड फेस है अब इस सेकंड फेस के अंदर जो भी डेटा इस रिपोर्ट में लाया गया है वही डेटा हम लोग यहां पर डिसकुस करेंगे जैसे इस report में क्या-क्या discuss क्या जाता है fertility rate क्या चल रहा है ठीक है ये सारी चीज़े क्या होती है आगे मैं आप लोगो बताऊँगा क्योंकि यहाँ पर अगर मैं बता दूँगा फिर आगे फिट से बताना पड़ेगा तो यहाँ पर थोड़ा सा में release कर दिया गया है इस आर्टिकल को दहिंदू इंडिन एक्स्प्रेस हिंदूस्तान टाइम्स लाइव मेंट अल्मोस्ट सारे न्यूसपेपर्स अल्रेडी कवर कर चुके हैं तो यहाँ पर आप देख पाऊगे जिसके basis पर पूरा data लेकर आते हैं यहाँ देख पाऊगे चाओ तो आप लोग यहाँ से भी रीड कर सकते हो सारी information यहाँ पर दी गई है लेकिन इस पूरे article को मैंने आगे copy paste कर दिया है तो बिल्कुल basic से समझेंगे यहाँ पर article मैंने पूरा इसलिए लगा दिया ताकि आप लोग देख सको कि हाँ जो discussion हमारा वो बिल्कुल authentic way में होता है लेकिन यहाँ पर आप देख पाऊगे यह जो report है इस report के अंदर क्या-क्या information होती है पहले हमें यह समझना होगा क्योंकि यह report होती क्या है जब तक यह समझ में नहीं आएगा तब तक आगे ही कहानी समझ में नहीं आएगी तो इस report में क्या-क्या होता है तो national family health survey 5 वाली report के बारे हम बात करें तो आखिरकार यह क्या है देखो इस report के अंदर बहुत सारी detail में information लाई जाती है वो information कौन कौन सी हो गई वो information population से संबन देता है health से family welfare से खासकर fertility rate हो गया family planning infant child mortality rate maternal उसके बाद child health यानि कि आपका सकते हो बच्चों की health country के अंदर किस प्रकार से जा रही है ठीक है या फिर जो बच्चे है उनकी 5 साल से कम उम रहे हैं पर कितने बच्चों की death हो रही है उसका ratio लेकर आना प्लस कितनी women's यहाँ पर या कितने लोग हमारे country में एनीमिया से सफर कर रहे हैं ठीक है कितने लोग की जान जारी है women empowerment कहां तक देखने को मिलेगा तो यह सारी information एक country के level पर तैयार करके इस report के अंदर दी जाती है और यह report हमारे सामने लेकर आता है और अभी देखो latest यहाँ पर यह है कि यह latest वाली report है यह 5 वी report है इसका second phase है इसमें ना केवल इतनी information कवर करी गई है इसके अलावा भी यहाँ पर बहुत सारी information कवर करी गई जैसे कि यहाँ पर death registration कितना चल रहा है उसके आद यहाँ पर preschool education की बात करें मतलब कि कितने पर इसके बाद यहाँ पर alcohol और tobacco का use कितना हो रहा है वो सारी चाज़ें यहाँ पर mention की जाती है कि कौन से state में यहाँ पर tobacco का use जादा हो रहा है तो वो पूरा का पूरा data तयार करके हमारे पास यह national family health survey लाता है बैताने का मक्साद यह है कि आप लोग समझ सको कि आखिरकार report क्या है और क्या चीज़ यह लेकर हमारे सामने आती है फिर उसके बाद यह जो यहाँ पर national family health survey 5 है यह हम लोग को यहाँ पर information काफी सारी provide करवाता है कि हमारे पास इतना सारे data आ जाएगा कि हाँ आखिरकार देश में चल गया रहा है इन इन चीज़ों को लेकर तो उसके basis पर हम लोग क्या कर सकते हैं अपनी progress को track कर सकते हैं कि हम लोग यहाँ पर progress कर रहे हैं या नहीं कर रहे हैं अगर यहाँ पर हालात खराब होते रहे होंगे जैसे कि आप लोग कह सकते हो जो alcohol consumption वो बढ़ रहा होगा tobacco consumption बढ़ रहा होगा ठीक है बच्चों की death जादा हो रही ह हैं तो उसी को देखके रहाँ हैं तो यहीं इंफोमेशन हम भी करती है कि हम लोग इसको देखके ट्रैक कर सकते हैं कि हम लोग प्रॉग्रायस में है या नहीं है हम लोग बढ़ रहे हैं य हैं या नहीं बढ़ रह manner है 215 Healiie euros जो डोख का यह था कौछी बार अपने इसके ब 2015-16 में आई थी ठीक है यह आप लोग देख पाओगे उसके बाद National Family Health Survey 5 वाली रिपोर्ट 2019 से किस के बीच में आप लोगो यह देखने को मिल जाएगी तो यहाँ पर बोला गया कि हम लोग दोनों को compare करेंगे कि हाँ पिछले बार से अपकी बार में क्या-क्या आपको improvement देखन करता हैं यहाँ से article बेहद important होने वाला है सबसे पहला point यहाँ पर इस report के अंदर cover किया जाता है total fertility rate पहले तो हमें यह concept समझना होगा यह total fertility rate होता क्या है देखो मालों यहाँ पर एक women है इस women के यहाँ पर जो उम्र है वो 15-49 के बीच के जो उम्र है यह उम्र ऐसी होती है जह तो यहाँ पर आप देख पाऊगे बोला गया overall अगर हम लोग total fertility rate को देखें तो यहाँ पर decline हुआ है जो national family health survey 4 वाला था अभी मैं आपको दोनों को बीच में बताये कि हाँ दोनों के बीच में comparison किया गया है तो जो हमारे पास जो 4 वाला पिछला सरवे है और जो अभी नया वाला सरवे है दोनों के बीच का difference देखें तो पहले total fertility rate यह 2.2 हुआ करता था यह कम होकर 2.0 हो चुका है मतलब कि एक women पहले यहाँ पर जादा बच्चों को जन्म दे रहे थी अब यहाँ पर जो women है उन्होंने बच्चों को कन जन्म दिया है या फिर आपका से तो population फर्टिलिटी रेट है वो कहां कहां पर देखने को मिला है तो बिहार और मेगालिया यहाँ पर सब सादा खाला है यहाँ पर सब सादा बच्चों ने जन्म लिया है ठिक है उसके बाद जो सिखकेम और अन्ड़मान निकोबार आइलेंड है यहाँ पर जो fertility rate है वो काफी lowest द कर 2020-21 के बीच में तो 1992 और 1993 के बीच में जो यह टोटल fertility rate वो 3.7 का हुआ करता था मतलब कि एक women 3.7 बच्चों को जन्म दे रही थी ठीक है लेकिन यहां पर आप देख पाओगे यह 2019 से 2021 के बीच में आपर यह 2.1 हो जाता है तो गाउं वाले area में यह fertility rate कम हुआ है और शहर वाले area में भी बहुत ज़ादा यह कम हो चुका है पहले 2.7 था तो यहां पर यह 1.6 हो चुका है अब community wise बात करें तो यहां पर जो Muslims का fertility rate है वहां पर एक sharpest decline देखने को मिला है सभी religious community में ऐसा यहां पर इस report ने बताया अब यहां पर बात आती है दूसरे point के उपर यह तो हमने पूरा का पूरा portion कवर किया कि इस report ने fertility rate को लेकर क्या-क्या information हमें दी है अब बात आती है underage marriages के बारे में यानि कि यहां पर आपका सकते हो कि मतलब child marriage हो या फिर कम उमरों यहां पर शादी हो रही है तो underage marriage का जो overall data देखा गया है यह यहां पर बोला गया कि underage marriage भी down हुई है यानि कि जो पहले एक ऐसा समयता जहां पर कम उमर में शादियां करवाया दी जाती थी बट आज के time पर यह कम हुआ है यह भी हमारा जो national family health survey 5 है इसके according बात करें तो एक time पर लगबग 26.8% के आसपास यहां पर यह marriage होई थी ठीके लगबग 18 साल से कम उमर के अंदर यानि underage marriage होई थी लेकिन अभी हैं पर यह 26% से कम होगा 23% पहुँच चुका है यह यहां पर बताया गया तो national family health survey 4 के अंदर यह data 20% के आसपास खा था अभी यहां पर 5 के अंदर आप देख पाओगे यह 17.7% का पहुँच चुका है यह जो उपर वाले data में आपको बताया था परसेंटेज में यह women वाले data था जो नीचे वाले data में आपको बता रहा हूँ यहां पर men का data है ठीक है men के बीच में यहां पर जो men की underage marriages हुई है वो भी कम होती भी नज़र आई है आज का time पर और women की भी यहां पर जो एक time पर underage marriages हुआ कर दी थी वो भी यहां पर कम हुई है तो पुरा के अंदर सबसे बड़ा jump देखने को मिला है marriage के अंदर हमने देखा जो marriage है जो शादिया वो बढ़ चुकी है पहले यहां पर 33.1% के आसपास हुआ करती थी तो यहां पर national family health survey 5 के अंदर हमने देखा है यह 40% प्रतीशत तक पहुँच चुका है ठीक है पिर उसके rate वाले कौन से हैं मतलब की कौन से जगा ऐसी या फिर कौन से unitarity और state ऐसे हैं जहां पर कम उम्रे शादिया बहुत कम हो रही है तो वह जमू एंड कश्मीर है लक्षवदीप है लदा के हिमाचल प्रदेश गोवा नगलेंड करेला पुडूचेरी और तामिल नाडू अपको है use of contraceptive method का यहां पर बोला गया जो contraceptive method है याने कि जो protections हम लोग use करते हैं ठीक है तो क्या इनका जो use है वो बड़ा है या घटा है तो यहां पर इसमें एक employment factor देखने को मिला बोला यह गया कि लगबख 66.3 जो percent जो women है जो कि आज कि टाम पर employed जो कि कहीना की काम कर रही है तो इन्होंने कहीं न कहीं modern contraceptive method का इस्तमाल किया है और जो पहले का जमाना था मतलब कि पहले का data है खासका National Family Health Survey 4 वाला data आप देख पाओगे यहां पर 53.4 percent women ने यहां पर एक तरीके साब कर सकते हो contraceptive methods का इस्तमाल किया था जो कि employed नहीं थी ठीक है तो यहां पर यहां पर पिछला data है तो basically कहने का यहां पर परपस यह है कि जो contraceptive use है वो बड़ा है ठीक है जो modern contraceptives है जो protection है जो यहां पर बढ़ते वे नजर आए हैं यहां पर बता गया income के साथ में यहां पर इसका भी use बढ़ा है contraceptive methods क्या होता है ठीक है यहां पर condoms हो गए female condom oral contraception होता है ठीक है इस प्रकार सा आपको यह अलग-अलग contraceptive methods देखने को मिलता है जिससे यहां पर pregnancy वाली situation नहीं आती है ठीक है तो यहां पर इनके methods भी जो यह use है basically वो बड़े है ऐसा इस report ने मताया देन उसके बाद यहा घरेलू हिंसा है वो बड़ी है या कम हुई है तो overall data के बारे में चर्चा करें तो domestic violence भी यहां पर थोड़ा सा down हुआ है लगबग आप कह सकते हो कि पहले यहां पर 31.2% के आसपास हमने domestic violence देखा है तो यह गिरकर 29.3% के आसपास पास पहुंच चुका है तो थोड़ा सा ही down देखने को मिला है जादा down नहीं हुआ है लेकिन आज के टाइम पर भी बहुत सारे राज्ये ऐसा है जहां पर सबसे जादा women के against में घरेलू हिंसा होती है तो राज्ये कौन कौन से है तो यहां पर सबसे जादा जो domestic violence होता है वो करनाटका के अंदर है 48% के आसपास का उसके birth का मतलब यहां पर यह है कि देखो पहले के time पर क्या हो रहा था कि जो बच्चा है बच्चा यहां पर जन्म ले रहा था घर के अंदर ही ठीक है घर के अंदर ही यहां पर home delivery की जा रही थी अब यहां पर क्या है फोकस यह क्या जाता है कि जो यहां पर women's है वो अपने बच् देखें जहां पर या फिर विमेन की जान चली गई है या फिर बच्चे की जान चली गई है तो इसके लिए जो है hospitals में हो रही थी लेकिन अब ये 89% के आसपास हो चुका है ठीक है ये आपको clear हो जाना चाहिए यहाँ पर अपर आप कह सकते हो कि बच्चे की जो उम्र है उसकी उम्र के हिसाब से उसकी जो height है वो बहुत जादा कम है यहाँ पर एक standing की category कहलाती है तो जो level of standing है बच्चो या कम हुई है तो ये भी यहाँ पर थोड़ा सा कम होता है थोड़ा सा ही कम हुआ है पहले 38% तो 36% हुआ है मतलब देखो ये situation कब आती है मतलब बच्चे के उम्र के हिसाब से उसकी height कम है कब आती है situation तब आती है जब उसके proper खाना ना मिला हो उसकी body में proper nutrition ना गया हो ठीक ह उसके body के अंदर ये हालात आएगी कि यहाँ पर अपनी उम्र के हिसाब से weight कम है या फिर height कम है है ना तब ही situation आएगी लेकिन ये क्या ये चीज़े improve हुई है थोड़ा सा पहले जादा हुआ करता था ये standing अभी कम हुई है ये हमारे पास information निकल कर आती है फिर उसके बाद दूसरा topic उठाया गया obesity का, obesity मतलब मोटापा, तो National Family Health Survey 4 के अंदर बात करें जो obesity है वो काम हुआ करती थी लेकिन obesity यहाँ पर बढ़ गई है आकरकार हमने काफी सारी चीज़ों के अंदर improvement किया लेकिन जो यहाँ पर आप देख पाऊगे ये काफी बड़ा बदला आप देख 24% है और पहले वाली report में में के अंदर में ये जो fat है या फिर मोटापा है वो 19% हुआ कर दा था तो आज के टाइम पर 23% है तो यहाँ पर मोटापा increase हुआ है यहाँ पर इस report ने mention किया पिर उसके बाद इस report ने last में कुछ और चीज़े भी mention करी है sustainable development goals को लेकर कुछ चीज़े आपे बताई है इन्होंने बोला कि देखो जो ये national family health survey 5 आपको देखने को मिल रहा है यह basically हमाई पूरा का पूरा देखने को मिल रहा है एक overall improvement की तरफ बढ़ता है इसका major काम यह है कि हम लोग अपने sustainable development goals को achieve कर सके और इसको देखते वे हमने ये पर बहुत सरी decision लिए जाते है women की health care अपने health care का ध्यान रखने के लिए decision खुद ले पा रही है घर के अंदर जो खरीदारी कर रही है उसका decision ले पा रही है अपने family relatives को visit करना है नहीं करना है उसका decision ले पा रही है ऐसा इस report ने बताया फिर यहां पर mention किया जो घर के कुछ decision making है ठीक है उसके अंदर जो women का participation है वो increase हुआ है लद्दाक नगलेंड मिजुरम यहां सभी जगह पर women का participation घर के मुद्दों में increase हुआ है पहले इतना नहीं हुआ करता था बट आज का time पर increase होता वह नजर आए फिर उसके एक और सबसे major point आपको यह देखने को मिलेगा जो women's है आज का time पर जो women है बहुत सारी women के पास में उनका bank or saving account है लेकिन जो पहले वाली report है बताता है लगबख पहले 53% के women के आपस पास आपको सकते हो इनके पास में जो bank or saving account हुआ करता था बट आज का time पर यह data increase हो चुका है पिछले 4 सालों में 79% के आपस पास पहुँच है तो आज के time पर बहुत सारी women's है जिनके पास में bank or saving accounts आपको देखने को मिल जाएगा तो overall कहने का मतलब यह है कि women का participation है वो हर चीज के अंदर increase हुआ है ऐसा इस report ने बताया I hope आप लोग को बहुत सारा data इस report के regarding मिला है आप लोग इस report का use अपने means answer writing में कर सकते हो खासक अगे बढ़ेंगे लेकिन उससे पहले अभी तक आपने वीडियो के उपर जो like का button ने उसको नहीं दबाया तो उसको दबा देना और दबा कर आप लोग अपने support दिखा सकते हो यहाँ पर आता है एक और important article बहुत जबरदस article है इसको हम लोग पूरे exam के perspective से discussion यहाँ पर करने वाले हैं बहुत सारी information यहाँ पर आपको मिलने वाली है देखो हुआ क्या मिघालिया के अदर एक beef crisis देखने को मिल रहा है ठीक है एक तरीके से पूरी तरह से beef का अकाल पढ़ मिघालिया में अब यह क्या हुआ है इसको थोड़ा सा हम लोग समझते हैं देखो यहाँ पर मिघालिया और असम दोनों का ही रोल आपको देखने को मिलेगा पहले हम लोग अगर north eastern states के बारें बात करें तो यह आपको north east इंडिया का map देखने को मिल जाएगा अब यहाँ प जो कि first organic state आपको देखने को मिल जाएगा है ना पिर उसके बाद यहाँ पर chicken neck आता है जिसको हम लोग सीलिगूरी corridor के नाम से भी जानते है chicken neck आपको देखने को मिल जाएगा जो कि हमारे north eastern states को भारत के साथ में connect करता है इस वाले portion को हम लोग बोलता है chicken neck अब यहाँ पर हम लोग यहाँ पर article में बात करें तो beef को example लेते हैं अब जो यह beef वगरा है वो मिघालिया के अंदर आता है अब जब आता है तो यह असम से होता हुआ आता है अब असम से होता हुआ मिघालिया में आता है लेकिन असम ने इसी beef के transportation के उपर रोक लगा दी है जिसकी वज़ा से crisis आ चुका है एक beef crisis में घालिया के अंदर में तो यह तो हमने बात करें है to the point लेकिन इसके पीछी का कारण क्या है क्योंकि असम अपने आप में ही एक act को लेकर आ चुका है एक act जो की बहुत पुराना था लेकिन उसमें पिछले साल amendment किया गया है आपको शायद पता होग के बारे में हमने पिछले साल discuss किया था असम के पास में एक act है असम cattle preservation amendment act 2021 आपको दिख रहा होगा यह amendment act है हाला कि यह पहले 1950 में लेकर आया जा चुका है पहले ही लेकिन इसमें पिछले साल यह amendment किया गया था इसमें एक संशोधन या बदलाव किया था वो बदलाव क्या थ है वो भी आपको नीचे comment section में लिखना है तो होता गया यहाँ पर असम के पास में cow protection laws है वो law आपको यह देखने को मिलेगा जो कि असम के अंदर यह वाला law है इस असम के अंदर यह जो law है लागू किया गया है और लगबग आपका सकतो बिछले साल इसको लाया गया था जि इसकी वज़ा से मेघालिया के अंदर यह beef crisis देखने को मिल रहा है यह यहाँ पर यह रिपोर्ट बताती है प्लस आपको यह भी धियान रखना है जो यह north eastern states है यहाँ पर बहुत सारा जो meat है वो consume किया जाता है ठीक है बहुत अलगले प्रकारतिया पर meat consumption देखने को मिलता है बहुत सारे meat यहाँ पर consume किया जाता है अब यहाँ पर आप देख पाऊगे यह भी mention किया जा रहे है कि देखो यहाँ पर यह चीज़े note करने वाली बात है कि जो north eastern states है जैसे अरुनाचर प्रदेश मेघालिया मीजोरम नगलेंड हो गया यहाँ पर कोई ऐसे law नहीं देखने को रुक दिया गया था इसको पूरी तरह से बैन कर दिया गया था अब असम के इसी act की वज़े से आज के टाइम पर मेघालिया मैं यह crisis देखने को मिल रहा है आगे cover करते हैं इसको हम लोग थोड़ा details हम लोग चलेंगे यहाँ पर आप देख पाऊगे पहले मैं आप लोग तो सबसे पहला feature आता यह है कि यह जो act है यह कहीं नहीं कि slaughter of cows यानि कि आप लोग यहाँ पर cow को तो बिल्कुल नहीं मार सकते है ठीक है जो bulls हैं, bullocks हैं और buffalo है इनकी slaughter कर सकते हो इसकी permission available है लेकर ध्यान अखना है कि जो भी यहाँ पर यह आपको cattle देखने को मिलेंगे इनकी जो age है वो 14 years से उपर क्यों नहीं चाहिए तब आप यहाँ पर उनको भी एक तरीके से क्या गड़ सकते हो, यहाँ पर slaughter कर सकते हो लेकिन फिर साथी साथ यहाँ पर यह act यह बोलता है कि यह असम के अंदर लागू होता है और असम यहाँ यह बोलता है कि इस act के लागू होता ही जो इंट्रा स्टेट और इंट्रे तो अगर इनका ट्रांस्पोर्टेशन होता है राज्य के अंदर में तो राज्य के अंदर भी भी ट्रांस्पोर्टेशन नहीं किया जा सकता और राज्य से दूसरे राज्य में भी ट्रांस्पोर्टेशन नहीं किया जा सकता तो इंटरस्टेट और इंटरस्टेट दोनों भी यहाँ पर रोक दिये गए, तो आप लोग कहीं से इधर से उधर तक नहीं ले जा सकते इस beef को, यह यहाँ पर बोला गया, हाला कि कुछ locations पर permission दी गई है, आप वहीं पर थोड़ा सा transportation कर सकते हो, उसके अलावा नहीं कर सकते कहीं पर भी, ऐसा assembly इसके ओपर एक band लगाया, देन पूरे एक्ट को अच्छे से implement किया जाएगा, उसको inspect किया जाएगा, उसके साथ यहाँ पर cattle है, तो उसको seize किया जाएगा, अगर मालो कोई vehicles वगरा का इस्तमाल की जा रहा है, तो यहाँ पर vehicles को seize वगरा कर लिया जाएगा, मतलब transportation अगर हो रहा है, क्योंकि एक्ट लागू सरी problems भी आपको देखने को मिल जाएगी, सबसे पहला issue क्या है, कि यहाँ आप लोग आप देख पाऊगे, यह जो act है, एक अनुचित तरीके से यहाँ पर limit लगाता है, इस सीच के उपर, तो कि यहाँ पर जो एक तरीके से मैं आपको अभी जो map दिखाया है, इस वाले map में यह सब नहीं पहुंच पाएगा, तो यह यहाँ पर बोला गया कि सबसे बड़ी इसमें issue जो है वो यह आपको देखने को मिल जाएगा, फिर उसके बाद यहाँ पर यह बोलता है, यह जो act है, यह रोक लगाता है, cattle transportation के उपर में, असम से आप दूसरे राज्ये में यहाँ पर ट्रांसपोर्ट इन नहीं कर सकते हो, तो यह भी एक बहुत बड़ी प्रॉब्लम आपको देखने को मिल जाएगी, तो कि यहाँ पर अगर असम के अंदर बैन किया गया है, तो यह कुछ यहाँ पर issues भी बताएगा है, इस particular act को लेकर, फिर यहाँ पर बोला गया, कि जो ह हमारे cow slaughter, इसको क्यो बैन किया गया, ठीक है, cow slaughtering को आखिरकार क्यो बैन किया गया है, यहाँ पर इसको थोड़ा सा हम लोग समझते हैं, क्योंकि जब आप लोग हमारा constitution देखते हो, हमारे समिधान के अंदर जो DPSPs हैं, Directive Principles of State Policy, इसका Article 48, यहाँ पर खुद बोलता है, कि हाँ पर क्या करना है, हम लोग को steps उठाना है, preserve, यानि सुरक्षा करने है, protection करने के लिए, और improve करने के लिए, जो हमारी animal breeds हैं उनको, साथे साथ हम लोग को, जो cows की slaughtering हो रही है, इसको रोकना है, prohibit करना है, cows हो गए, cows हो गए, और भी जहाँ पर mils, यानि दुधारू जो लोग को पास कर रखा है, जहां पर ये slaughtering जो होती है, cattle की उसको पूरी तरह से रोक रखा है, ठीक है, एक तरीके से उसके उपर काफी सारे restrictions लगा रखे हैं, तो clear हुआ, बाकी सारी जगह पर वैसे तो buffaloes वगरा allow करी गई हैं, वैसे तो cow के जो slaughtering है, उसको पूरी तरह से के साथ में क्या हुआ, ये जो prohibition लगातार बढ़ता रहा, बहुत सारे राज्यों ने ये रोक लगा दी, और आज के टाइम पर मैंने आपको बता है, 20 से जादर राज्यों इसको लागू कर चुके हैं, और जुन्होंने बैन लगा रखा है, इन सब चीजों के उपर, जो cow क पूरी तरह से यहाँ पर स्लोटरिंग रोक रखिये, आप कैटल की स्लोटरिंग उसकी हत्या नहीं कर सकते हो, तो यहाँ पर इन राज्यों में पूरी तरह से बैन है, लेकिन हमारी जुडिश्री ये बोलती है, कि देखो 1958 में एक मुद्दा पहुंचता है सुप्रीम कुछ चीज़े बोलता है, सुप्रीम कोर्ट यहाँ पर यह बोलता है कि देखो, अगर आप लोग इस प्रकार से काम करते हो, ठीके, आप लोग अगर कैटल की स्लोटरिंग के उपर रोक लगाते हो, मतलब राज्यों से बोलता है कि आप लोग अगर कैटल की स्लोटरिंग के उपर इनकी हत्या के उपर रोक लगाते हो तो कहीं न कहीं कुछ हमारे trading हैं ठीकिया पर इसी चीज का व्यापार कर रहे हैं उनके fundamental right वाले टो रहे हैं उनके पास right to practice their trade है right to practice their profession है तो उनका यह fundamental right जो है यह वाले टो रहा है ऐसा यहाँ पर सुप्रीम कोड बोलता है लेकिन सुप्रीम कोड यहाँ पर यह भी मेंशन करता है कि दुखो अब्दिस ही बात है आप लोग अगर बैन लगा रहे हो स्लॉटरिंग के उपर तो यहाँ पर रोक लगाई जा सकती है लेकिन आपको ध्यान रखना है कि जो हमारा एक तरीखे से काउस की स्लॉटरिंग है वो तो यहाँ पर प्रोहिबिट कम्प्लीटली है इन फैक यहाँ पर यहाँ पर बाकी जो बुल हो गए बुलक्स हो गए बफ एक एज के बाद में यहाँ पर इनके उपर बेहन नहीं लगाया जासकता तो यहाँ पर आपका सकते हो यहाँ पर सुप्रिम क कर एक judgment आता है, तो जुडिश्री का यहाँ पर यह role आता है, कि basically जो slaughtering of cows है, वो तो basically यहाँ पर पूरी तरह से रोका गया है, उसको prohibit कर रखा है, लेकिन जब आप लोग दूसरी तरह देखते हो, bullocks, bulls, buffaloes आपको देखने को मलेंगे, तो एक particular certain age तक यहाँ पर उसको ban किया ज इनको यहाँ पर slaughter करने की permission मिलती है, लेकिन यहाँ पर 14 साल के बाद यहाँ पर उनको slaughtering किया जा सकता है, ठीक है, यह यहाँ पर आपको मिल जाता है, I hope आप लोगों ने यहाँ पर इस article में बहुत सरी information गेन कर ली होगी, और बहुत कुछ आपको exam के perspective से मिल चुका होगा, तो अभी इन सब चीजों की वज़ा से ही क्या हो रहा है, मिघालिया में यह beef पहुंच नहीं पा रहा है, जिसकी वैसे एक beef को लेकर बवाल हो रहा है, जो दाम है वो काफी बढ़ चुके हैं, इनफाक्ट यहाँ पर demand तो बहुत हो रही है, supply बुलकुल डाउन हो चुकी है, जिसकी वैसे यहाँ पर crisis आ रहे है, beef को लेकर मिघालिया में और इसी को लेकर बहुत सरे articles published हो चुके हैं, एक और important article आता है examination के point of view से, यहाँ पर हम लोग बात करने वाले हैं monkey pox के बारे में, बहुत जादा चर्चा में आ चुका है, in fact, इंडिया के सारे newspapers इसको already cover कर चुक articles को पड़ा, तो बहुत सारी और अच्छी information निकल कर आती है, वो सारी information भी मैं आपके सारे discuss करने वाला हूँ, ठीक है, कुछ points अगर हमने पड़े तो आपके revise भी हो जाएंगे, तो don't worry, आपको बहुत को जाने को मिलने वाला है, तो यहाँ पर अगर हम लोग बात करें, मु information नहीं देखने को मिलता, कभी-कभी यहाँ पर बहुत मुश्किल से देखने को मिलता है, यह बिल्कुल smallpox की तरह ही है, जो कि UK में पाया गया, बोला जा रहा है कि एक Nigeria से व्यक्ति गये हैं, UK के अंदर, उनी के अंदर यह monkeypox देखने को मिला, monkeypox एक viral zoonosis disease आपको देखने को होता है, उसी वाइरस को हम लोग zoonosis बोलता है, जैसे हैं आपर यह monkey में से यह वाइरस ट्रांसमेट हुआ इंसानों के अंदर में, तो इसी वैसे हैं आपर इसको zoonosis disease बोला गया है, क्लियर हुआ, आगे चलते हैं, अब आप देख पाऊगे, Indian Express न इस आर्टिकल को काफी ड Democratic Republic of Congo देखने को मिलेगा, इसके आप सपास आपको Congo देखने को मिलेगा, Tanzania, Zambia, Angola, यह सारी यहाँ पर countries आपको देखने को मिल जाती है, तो इनी countries में सबसादा यह monkey pox के cases देखने को मिलता है, इसको यहाँ पर detect किया जाता है, ना किवल monkey के अंदर में, उसके अलावा rights के ठीक है, कुछ यहाँ पर monkey की अलगलग प्रजातियां उसके अंदर भी देखा गया है, squirrels के अंदर भी देखा गया है, तो monkey के अलावा भी यहाँ पर बहुत सरे जानवरों के अंदर यह virus पाया जाता है, नाव यह monkey pox है, यह monkey pox virus की वाज़ा से होता है, तो monkey pox बिमारी होत यह monkey pox virus आपको देखने को मल जाएगा, जिससे monkey pox बिमारियां फैल रही है, अब इस monkey pox का इतिहास क्या रहा है, इसको discuss करता है, सबसे पहला यहाँ पर आप देख पाँ उसका background, तो monkey pox जो infection है, यह सबसे पहली बार discover किया गया था 1958 में, ठीक है, और उसके बाद आप उसके fever हो जाता है उसको, ठीक है, बुखार हो जाता है, रैशिस हो जाता है, प्लस जो lymph nodes होते हैं, वो भी यहाँ पर swelling में देखने को मिल जाते हैं, इस प्रकार साब देख पाऊगा, यहाँ पर एक swelling वगरा भी देखने को मिलती है, अब बात करते हैं, transmission की तो यह फैल तक गासे हैं, तो monkeypox virus जादतर जो transmitted होता है, वो यहाँ पर एक तरीके से जानवर से इनसान में ट्रांसमिट होता है, लेकिन हम ने हैं पर केसिस देखा है कि हाँ, human to human transmission भी हो जाता है, तो इनसान से इनसान में बीदेख़ फी ट्रांसमिट होता है, लेकिन वैसे तो यहाँ पर यह एक त्रीक के से जानवर से जो rodents उता है प्रेमेट्स होता है उनसे इंसानों में ठ्रांस्मुट जूता है जैसे कि जैसे कि rodent में हिया पर हमारा चूह आउ गया। ट्रेच के अलावा cat brain हो गया इस प्रकार से लगलग जानवर है, प्रेमिट्स के अंदर आपको यहाँ पर यह monkey देखने को मिल जाएगा, उसके बाद यहाँ पर यह आपको देखने को मिल जाएगा, तो इन जानवरों से क्या होता है, इंसान में यह वाइरस आ जाता है, और फिर इंसान उसे इंसान में भी तो पहला monkeypox का case 1970 में हम लोग को मिलता है और उस समय पे हम लोग लगे पड़े थे smallpox को खतम करने के लिए ठीक है smallpox के मतलब आपने देखा होगा smallpox एक जमाने में बहुत ज़ादा ये फैला करता था और smallpox की तरह ही आपको ये monkeypox भी देखने को मिल जाता है काफी similarities यहाँ पर नजर आती है अब यहाँ पे जो monkeypox virus है ये transmit होता है एक व्यक्ति से दूसरे व्यक्ति में ये human to human transmit भी हो सकता है लेकिन यहाँ पर body fluids की वज़ा से या फिर एक close contact होता है यहाँ पर female का तो उसमें भी यहाँ पर ये virus transmit हो सकता है ठीक है उनका जो infected respiratory tract है उसके थूर यहाँ पर ये transmit हो सकता है तो काफी सारी चीज़े हैं जिसके basis पर दो व्यक्ति के बीच में ये transmit हो सकता है अब इस monkeypox का incubation period कितना देखने को मिलेगा मतलब कि मालो आज ही व्यक्ति infect हुआ उसको यहाँ पर symptoms यानि लक्षड कब से देखने को मिलेंगे तो इसके बीच का जो ये incubation time period है time from infection to symptom तो infection जब हुआ है उससे बाद यहाँ पर कब लक्षड देखने को मिले है उसके बीच का time period है वो हमारा incubation period के लाता है तो वो incubation period monkeypox में 7-14 दिन का आपको देखने को मिल जाएगा ठीक है 7-14 दिन का है और इसको बढ़ा कर मतलब इसकी जो range है वो 5-20 दिन की आसपास भी हो सकती है कि आपको 5 दिन पर infection हुआ है लेकिन क्या है आपको symptoms हो है काफी दिनों बाद पता रहें उसके बाद यहाँ पर fatality rate के बारे में चर्चा करें मतलब कि अगर मतलों किसी को monkeypox affect करता है तो क्या उसकी जान बचतिया चली जाती है तो आपको बोला गया देखो जो fatality rate है वो यहाँ पर यह बोलता है कि लगबग मालों अगर 10 व्यक्ति को यह affect करता है तो 10 व्यक् monkeypox के वज़ा से clear हुआ आगया आता है फिर उसके बाद यहाँ पर आप देख पाऊगे जो bush meat वगरा है इससे भी monkeypox वगरा फैल जाता है इसका meat वगरा देखने को मिलता है फिर अब इसका treatment क्या हो सकता है क्या उपाय है इसका तो कुछ हमारे पास presentation से वह यहाँ पर यह बोल क्या था vaccine या vaccine का अब यह जो vaccine इसने काफी अची तरीके सा काम किया और यही vaccine क्या कर सकती है हमारे monkeypox को भी खतम कर सकती है इसके अगेंस में आपर एक protection दे सकती है लेकिन हो क्या रहा है इस smallpox बहुत लंबे समय पहले हमने खतम कर दिया तो उसके बाद आज के टाइम पर इस वैक्सीन के उपर इतना काम किया नहीं जाता इस vaccine का भी यहाँ पर एक बहुत बड़ा आपको shortage देखने को मिल जाता है फिर उसका बताया गया एक और नई third generation जो वैक्सीन या वैक्सीन है इसके उपर यहाँ पर काम के जा रहा है इसको अप्रूव हम लोग कर चुके हैं जो कुछ हमारे पास treatment है monkey box को लेकर आगे आते हैं next article की दराफ अगला article यह भी हमारे GS paper 3 environment के point of view से important हो जाएगा यहाँ पर हम लोग बात करने वाले हैं मगर क्रोकोडाइल के बारे में मगर क्रोकोडाइल यानि मगर मस के बारे में हम पर चर्चा करेंगे यह article चर्चा में है क्य क्योंकि वहाँ पर जो 350 मगर क्रोकोडाइल है वो यहाँ पर मर रहे थे सूखे की वज़ा से ठीक है तो यहाँ पर पानी पहुचाया गया ताकि इन मगर मच को बचाया जा सके तो यह तो हो गया हमारा basic सा मुद्धा जो कि हमने समझा है इसी वज़ा से चर्चा में है अब इसी के regarding काफी सारा data cover कर लेना है क्योंकि examination में पूछ ले जाता है तो सबसे पहले चीज़ यहाँ पर यह जो मगर और मार्स क्रोकोडाइल है इसको हम लोग मगर और मार्स क्रोकोडाइल बोलता है यह आपको राजिस्तान के पाली में देखने को मिल जाएगा जहां पर यहा साफी खतरनाक भी आपको देखने को मिल जाता है प्लस हैबिडेट के बारे में चर्चा करें तो यह जो क्रोकोडाइल है यह आपको जाएतर साफ पानी में देखने को मिलेगा और बुटान के अंदर और मैनमार में यह अल्लेडी प्रजाती खतम हो चुक है एक्तिविटीज करी जारी हैं वहाँ पर ठीक है और क्रोकोडाइल का शिकार कर लिया जाता है क्योंकि क्रोकोडाइल के कुछ हिस्से को नहीं बचाया गया तो यह मगर प्रजाती खतम हो जाएगी जल्दी और वायल ड़िफ प्रोडेक्शन एक्ट 1972 के अंदर में शेडूल बन के अंदर डाला गया कि भाई इसका आप लोग व्यापार वगरा भी नहीं कर सकते हैं अगर करते हैं तो आपके उपर पैनल्टी वगरा चल जाएगी ठीक है तो यहाँ पर आप लोग देख पाऊगे इस प्रकार से इसको एक प्रोटेक्शन देने के बारे में चर्जा की क्यो柄 कोई रही है आप क्रोटेक्षा जा रही है क्योंकि अलेडि यह प्रजाति काफी खत्रें में है अब क्रोकडायल की तो एक प्रजाति यह वाली हुगी मगर और मार्ज क्रोटाइल इसके अलाबार आपको ओर भी अलग प्रजातियां देखने को मिलती है एक है AStuarin औ और salt water crocodile, इसको हम लोग यहाँ पर बोलते हैं, अर्थ का एक largest living crocodile species भी बोला जाता है, ठीक है, मतलब सबसे ज़्यादा लंबे समय तक जीने वाले यह प्रजाती है, इस तुरेन या फिर salt water crocodile, और यहाँ पर यह आपको ओडिशा के भितरकनी का national park में देखने को मिलेगा, प्लस बेंगॉल के सुंदरबंस में, और अंडब में निकोवर आइलेंड्स पर यह परजाती पाई जाती है, फिर उसके अद इसके protection status के बारे में चर्चा करें, देखो protection status जहां रखना, इसको लेकर directly question पूछ लिए जाता है, प्रिविएस यर में ऐसे question पूछे गाएं, तो protection status की बात करें, तो IUCN list के अंदर, यह least concerned category है, मतलब इसके जनसंग की अच्छी खासी है, उसके बाद यहाँ पर wildlife protection act 1972 के अंदर, schedule 1 के अंदर है, तो मतलब यहाँ पर अगेन इसके व्यापार वगरा के उपर पूरी तरह से बैन लागा रखाए, तो एक तो यहाँ पर salt water crocodile प्रज जाती है, घरियाल, बहुत important है, इसको लेकर UPSC question पूछ चुका है, घरियाल के बारे में चर्च करें, तो घरियाल को हम लोग कभी कभी गव्याल के नाम से भी जानते हैं, ठीक है, यह प्रकार का Asian crocodile है, इसका जो मतलब मुह है थोड़ा लंबस आपको देखने को मिल जाएग विंद्या mountains, मद्या प्रदेश के अंदर में, ठीक है यह प्राइमरी habitat है, तो यह जो चंबल रिवर है, यह प्राइमरी habitat है, सबसादा घरियाल, अगर नाचुरल यह आपको देखने हैं, तो वो चंबल रिवर में देखने को मिलेंगे, चंबल रिवर के बाद में घागरा, गंडक, गिरवा रिवर, रामगंगा रिवर, यह सारी नदियां जहां पर यह इन रदियों को हम लोग इस मगरमच का secondary habitat बोल देने, जो प्रामरी habitat है, वो यहाँ पर चंबल रिवर है, और इसके protection status के बारे में चर्चा करें, तो यह भी critically endangered category में है, मतलब कि यह प्रजाती भ हम लोग 1000 रुपे cash award देंगे उस व्यक्ति को, जो यहाँ पर घरियाल्स को बचाएगा महनदी river basin के अंदर में, तो घरियाल्स को यहाँ पर protect करने के उपर भी काफियत तक focus किया जा रहा है, अब UPC 2017 में इसी चीज को लेकर एक question पूछता है, question यह है, if you want to see घरियाल्स in their natural habitat, which one of the following is the best place to visit, अगर आप लोगों घरियाल को अपने natural habitat में देखना है, तो कौन सी जगह सबसे best होगी, option A, भिदरकनी का mangroves, option B, चंबल river, option C, fully cut lake, या फिर option D, deeper wheel, तो इसका सही आंसर क्या है, इसका अंसर सही है, चंबल river, अभी मैंने आपको यहाँ पर इसी के बार में information द अलग-लग जोडे बना कर दिये गए, बताने हैं कौन सा जोड़ा correct है, यहाँ पर कुछ area का नाम दिया गया है, भिदरकनी का ओरिशा, desert national park, उसके बाद यहाँ पर एराविल कलम केरिला, और जैसे कि भिदरकनी का national park, जो ओरिशा का है, यहाँ पर salt water crocodile पाय जाता है, क्या यह सही है, उसके आद दियुसरा वाला desert national park, यहाँ पर great Indian bastard पाय जाती है, क्या यह सही है, तीसरा आपको एराविल कलम केरिला, यहाँ पर हूलक गिबों पाय जाता है, तो यह क्या सही है, तो आपको बताना है कि कौन सा correct answer है, तो इसका correct answer आपको B देखने को मिलेगा, first और second बि जो है वो बिल्कुल correct आपको देखने को मिलेगा, दूसरा desert national park के बारे में अगर हम लोग चर्चा करें, तो यह आपको राजिस्तान के जैसल मेर district के अंदर देखने को मिल जाता है, यह जो sanctuary है, इसको एक national park declare किया गया था, 1980 में, ठीक है, तो यहाँ पर आप लोग इसके पर भी थोड़ा सा focus कर सकते हो, उसके बाद यहाँ पर Great Indian Bustard पाई जाती है, तो मतलब कि आप देख पाऊगे, यह दूसरा pair भी correct है, तीसरा वाला pair है Eravokalum और Kerala का, तो Eravokalum यह आपको Kerala के अंदर देखने को मिल जाएगा, ठीक है, अब यहाँ पर अगर हम लोग बा ठीक है, तो Assam के अंदर जो Game of Wildlife Sanctuary है, काजी रंगा पास में, काजी रंगा के पास में ही, तो वहाँ पर यह वाली प्रजाती पाई जाती है, तो तीसरा वाला जो statement है, या फिर तीसरा वाला pair है, वो गलत है, तो आप लोग देख पाऊगे, इस प्रकार से question पूछ ले जात हैं, अब फटा-फट हम लोग एक overview लेते हैं, यह overview हमाले काफी important होता है, क्योंकि हम काफी सारा information अलड़ी discuss कर चुके होते हैं, तो यह सारी बाते भी हम यहाँ पर एक बार overview लेंगे, तो याद रहेगा, पहले article में हमने National Family Health Survey 5 के बारे में discussion किया, यह जो National Family Health Survey 5 है, इसका second phase पहला जो report है, वो release कर दिया गया है, इस report के अंदर काफी सारा data दिया गया, data के अंदर सबसे पहले चीज़ यहाँ पर बात किया, यह total fertility rate के बारे में, तो जो total fertility rate है, वो यहाँ पर गिरता हुआ नजर आया है, in fact पहले 2.2 का हुआ करता था, वो यहाँ पर 2.0 का पहुंच है, area wise, community wise आप देख पाऊगा, यह data हमने cover गया, फिर हमने discuss किया, जो underage marriage है, यहाँ पर आप कर सकते हो कि 18 साल पूरे होने से पहले जो शादिया हो रही है, ठीक है, यह एक तरीके से कम होना चालू हुआ है, पहले 26.8% के आसपास का data था, वो 23.3% का पहुंचा, उसके methods क्या होता है, यह हमने discuss किया, उसके बाद यहाँ पर reports ने यह भी बताया, कि जो domestic violence है, यानि की women के प्रती, जो घरेलू हिंसा है, वो बड़ी है, यह कम हुई है, तो यहाँ पर आप देख पाऊगे, जो domestic violence है, वो थोड़ा सा कम हुआ है, थोड़ा सा यहाँ पर गिरावट देखने को मिला है, लेकिन अभी भी करनाड का के अंदर घरेलू हिंसा सबसे आपको देखने को मिल जाती है, लक्षदीप के अंदर सबसे कम देखने को मिलेगी, फिर उसके बाद institutional birth के बारे में discussion करें, तो यहाँ पर जो institutional birth है, वो भी बड़े है, 79% पहले था, तो यह 89% प नजर आएगा, चाहे वो men हो, चाहे women हो, दोनों के बीच में, फिर उसके बाद में, जो sustainable development goals है, उसकी तरफ हम लोग बढ़ रहे हैं, बिल्कुल बढ़ रहे हैं, फिर साथ-साथ यहाँ पर यह report लास्न मेंशन करता है, कि जो women का participation है, वो यहाँ पर घर के decision में, हर चीज में बढ़ चुका है, ठीक है, in fact, यहाँ पर जो women's के पास, जो एक time पर banks और saving accounts हुआ करते थे, वो बहुत कम हुआ करते थे, तो इसके अंदर एक बढ़ोतरी देखने को मिली है, पहले 53% women के पास में यह accounts हुआ करते थे, अब 79% women के पास में accounts देखने को मिल जाएंगे, तो यह article था, फिर अगले article में हमने discuss किया, मिघालया के अंदर beef crisis आपको देखने को मिल जाएगा, अब पहले हमने map को देखा कि यहाँ पर आपको पूरा का पूरा North Eastern Straits का यह map देखने को मिल जाएगा, फिर हमने discuss किया, Assam के अंदर एक cattle law आपको देखने को मिलता है, Assam Cattle Preservation Amendment Act 2021, ठीक है, इस Act के अंदर, मतलब पिछले साल इसके अंदर amendment किया यहाँ जहाँ पर major focus है, कि जो cow slaughtering है, यानि कि जो गाय का हतिया की जारी है, उसको पूरी तरह से यहाँ पर रोख दिया जाएगा, उस slaughtering को रोख दिया जाएगा, तो इस Act के features क्या है, और issues क्या है, यह हम ल हमने देखा कि जो cow slaughter है, इसको ban क्यों किया जा रहा है, तो यहाँ पर आप देख पाऊ कि जो DPSP है, उसके अंदर mentioned है, कि हाँ भी हम लोग steps उठा सकते हैं, और यह slaughtering of cow से उसको prohibit करना चाहिए, ठीक है, यह हमारे पास DPSP के अंदर already mentioned आपको देखने को मिल जाएगा, फि का, आप लोग यहाँ पर, जो slotting में वगए रहा है, वो कर सकते हो, इसकी permission available है, फिर उसके बाद next article में हमने monkey box के बारे में discussion किया, अभी हमने देखा UK के अंदर एक case जो है monkey box का वो यहाँ पर confirm कर लिया गया है, जो की काफी important निकल कर आ रहा है, फिर हमने discuss किया monkey box जो बिमार कैसे होता है, एक व्यक्ति से दूसरे व्यक्ति में भी transmit हो जाता है, इसका incubation period क्या है, fatality rate क्या आपको देखने को मिल जाएगा, इसका क्या यहाँ पर treatment है, ठीक है, तो vaccine या vaccine के बारे में हमने चर्चा किरी थी, फिर अगले article में हमने मगर crocodile के बारे में discussion किया, ठीक है, तो इसका scientific name क्या है, तो scientific name है, crocodiles, palestres, इसके यहाँ पर मैंने details से बता है, खहाँ काबर पाया जाता है, बोटान और मैनमार के अंदर यह already crocodile खतम हो चुका है, फिर हमने इनके protection status के बारे में चर्चा की है, फिर crocodile के और भी बाकी सरी प्रजातियों के बारे में discussion किया, salt water crocodile के बार उसका रखाई है, हमने discuss किया, फिर UPSC ने 2017 में question पूछा था, वो हमने discuss किया, फिर 2010 में question पूछा गया था, वो भी हम लोगों ने यहाँ पर discuss किया हुआ है, दन उसके बाद में, अच्छा, एक article और रह गया हमारा, तो revision के time पर आई चुके हैं, कोई बात नहीं, यहाँ पर प्रधान मंतरी गरीब कल्यान अन्योजना को revise कर दिया है, मतलब कि अभी आपको बता होगा, इस प्रधान मंतरी गरीब कल्यान अन्योजना के अंदर में, क्या हो रहा है, कि जो लोग है, उनको थोड़ा सा free में राशन मिल रहा है, अब यह जो राशन मिल रहा है, बहुत ल एक तरीके से इसी कल्यान पैकेज का पार्ट आपको देखने को मिल जाएगा जहां पर हमारा मेजर फोकस यह था कि COVID-19 के टाइम पर जब लोग लड़ रहे थे COVID-19 से तो उनकी हम लोग मदद कर सकें ठीके खासकर जो गरीब लोग हैं उनको कुछ खाना मिल सकें उसी के लिए गरीब कल्यान अन योजना को लेकर आया गया ठीके जहां पर गरीब के लिए कुछ यहाँ पर अन बगगरवाईड के जाएगा इसी के बेसिस पर इसका नाम रखा गया यह जो पूरा का पूरा यहाँ पर योजना है यह आपको एक तरीके से मिनिस्ट्र वां फिनेंस के अं इसके बाद इसको बढ़ा दिया गया नवंबर 2020 तक और इसी प्रकार से मतलब कि पहले एप्रेल में जून 3 महीने के लिए लेकर आए फिर बढ़ा कर दिस नवंबर 2020 तक पहुचा फिर उसके बाद फेस 1,2,3,4 करके चलता रहा और यह इसकीम तब से साल 2020 के एप्रेल से अभी 2022 तक यह इसी प्रकार से फ्री में राशन आपको मिल लेगा ठीक है यह यहाँ पर इस प्रधान मंत्री गरीब कल्यान अनियोजना का एक अपडेट आपको देखने को मिलेगा अब इसके अंदर कुछ डीटेलिंग्स हैं यह जो स्कीम है इसका जो मेजर मकसद यहाँ पर यह अब जो 5 किलो उसको राशन में समान मिल रहा है पब्लिक डिस्ट्रिबिशन सिस्टम से आपको बता होगा जो राशन मिल रहा है 5 किलो वो तो अलग है उसके अलावा हट कर एडिशनल वे में 5 किलो यह गेहुँ चावल दिया जारा है सरकार के साइड में इस पर योजना के अदर में यह आपको ध्यान अखना है लेकिन यहाँ पर अभी एक चेंज हो चुका है चेंज यह है कि साल 2020 में एक बहुत बड़ी चीज यह भी थी कि सरकार एक किलो यहाँ पर दाल वगरा भी दे रही थी एक किलो ताल या चने वगरा भी दे थी फ्री आफ कॉस्ट में ले यहने कि चुरू के जो यह पांच फेस हैं इन पांचों फेस के अंदर जो सरकार का खर्चा है वो लगबग 2.60 लाक करोड के आसपास का है ऐसा है यहाँ पर एक डेटा हम लोगों के साथ में बोलता है ठीक है तो आई होब आप लोग आपर इस प्रधान मंत्री गरीब कल्य अन्य उजना के बार में भी जान लिया तो छोड़ा सा आर्टिकल था इसी वेसे मैंने आपर यह भी कवर कर दिया है इसी के साथ करते हैं हम लोग अपने लेक्चर को समाप्त और मिलते हैं आप लोगों से नेक्स वीडियो में आज क्ले बाबाए, have a nice day, thank you and जैहिंद